तो एडवांस्ड Excel में हम बात कर रहे हैं फॉर्मेटिंग Tricks. उससे पहले हमने लास्ट क्लासेस में डिस्कस किया था paste special, right.
Ji sir.
Paste special के बाद एक टॉपिक आ जाता है हमारा पिक्चर लुकअप का। चलिए उस टॉपिक को एक बार करते हैं।
जी सर।
पिक्चर लुकअप क्या है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। कि मैंने मैंने एक हमारे पास एक data शीट या एक रिपोर्ट शीट या समरी शीट कुछ ऐसा है जहां पे मैंने दो या दो से ज्यादा एक समरी रिपोर्ट बना रखी है। जैसे कि मैंने यहाँ पे बैंक के बैंक नेम है यहाँ पे एस बी आई, और बैंक के हिसाब से मंथली, बैंक के हिसाब से टोटल सेल्स, यहाँ पे टोटल पेमेंट है, पेमेंट, ठीक है।
हम्म।
तो मैंने पेमेंट पेमेंट का एक डैशबोर्ड बनाया हुआ है और ये पेमेंट है हमारा, और इसको मैंने क्या किया, इसको सेलेक्ट किया और कॉपी करते हैं, और इस पे ऑलरेडी रैंड बिटवीन का फॉर्मूला लगा है तो इसको रिमूव करते हैं इस वन टू थ्री के नाम से। एक सेकंड दीजिएगा सर, एक सेकंड।
जी सर।
हेलो, ओके। तो यहाँ पे बनाया और इसकी थोड़ी सी फॉर्मेटिंग कर देता हूँ। यहाँ से फॉर्मेटिंग करने के बाद यहाँ हम इसकी बैकग्राउंड कलर भी थोड़ा डाल देते हैं और इस पे हम इंसर्ट में जाके एक चार्ट भी बना देते हैं। चार्ट बनाने के बाद ऊपर चार्ट में डिजाइन आता है, डिजाइन में बहुत सारे बने बनाए फॉर्मेट्स हैं, ले लिया। साइड से इसको रिसाइज भी कर देता हूँ, ठीक है सर।
सर तो बेसिकली आपने चार्ट बनाने के लिए कुछ किया नहीं, बेसिकली टेक्निकली वहां से डायरेक्ट गए और डायरेक्ट चार्ट पे क्लिक किया और चार्ट डिजाइन पे चले गए, मतलब वहां से सिर्फ data को सिलेक्ट किए थे बस।
बस कर बस बस बस, ठीक है। अब दूसरा मैंने दूसरा मैंने यहाँ पे मंथली मंथली पेमेंट बनाया हुआ है, ठीक है, मंथली है हमारा जैन फेब,
जी सर। ओके।
और यहाँ पे हमने जैन फेब जुलाई अगस्त अक्टूबर नवंबर दिसंबर दिसंबर नवंबर आ गया, दिसंबर आ गया, और दिसंबर दिसंबर का हमारा यहाँ पे पेमेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे भी हम रैंड बिटवीन का फॉर्मूला सिंपल देते हैं। इसको सिलेक्ट किया और इस पूरे एरिया को सिलेक्ट करके बॉर्डर लगाते हैं और यहाँ पे हम कलर देते हैं, इसे कोई और दूसरा कलर दे देता हूँ, ठीक है सर, ये वाले।
जी
और फिर इसके ऊपर हम पाई चार्ट बनाते हैं। data को सिलेक्ट किया, चार्ट बनाने कुछ नहीं करना पड़ता है, सिलेक्ट कीजिए और यहाँ इंसर्ट के अंदर जो चार्ट है उसको सिलेक्ट कीजिए, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। इसके अलग अलग यहाँ पे जब क्लिक करेंगे चार्ट पे तो ऊपर डिजाइन टैब आएगा, तो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट चार्ट के डिजाइन है जो कि आप चूज कर सकते हैं, ठीक है।
जी सर।
मेरे हिसाब से ये ठीक, यहाँ पे ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, ये ठीक है ना सर?
जी जी सर, सेम हम लोग को पहले वाला भी वैसे ही है सर, सही है।
थोड़ा सा बड़ा करते हैं, ठीक है।
जी सर।
चलिए, अब यहाँ पे मेरा क्वेश्चन क्या है कि इस तरह से मैं और भी चीजें मैं बना रखता हूँ, तो दो ही है, लेकिन इससे और भी चीजें हैं। अब मेरे पास एक सीट है, समरी सीट या कुछ और सीट है, वहां पे मैं क्या चाहता हूँ कि यहाँ पे सिलेक्ट करना चाहता हूँ कि मुझे रिपोर्ट बैंक वाइज देखना है या मंथ वाइज देखना है, ठीक है। सबसे पहले मैं यहाँ ड्रॉप डाउन बनाना चाहता हूँ, तो ड्रॉप डाउन बनाने के लिए हमें data के अंदर यहाँ पे data वैलिडेशन होता है, ठीक है, दिख रहा है data वैलिडेशन। इस data वैलिडेशन में यहाँ आता है लिस्ट।
जी।
इस लिस्ट में मैंने यहाँ डाल दिया मंथ, इसके अंदर डाल दिया बैंक, कॉमा करके, ठीक है।
जी सर।
अब यहाँ पे मैं चाहूँ कि अगर मंथ का data सिलेक्ट करूँ तो मंथ आए, और बैंक का data सिलेक्ट करूँ तो बैंक का data, यहाँ पे data है। एक बार इसको कॉपी करके मैं इसको सही है, इसको कॉपी करता हूँ और इसके ऊपर पेस्ट वैल्यू करता हूँ, तो रैंड बिटवीन बार नंबर चेंज कर रहा है ना इसका, ठीक है। तो कैसे करें, तो हमें यहाँ लाना है। इसके इसके दो तीन स्टेज समझिए। पहले स्टेज में सबसे पहले ग्रिड लाइन में हटा देता हूँ ताकि ये लाइनिंग ना दिखे, ठीक है। तो पहले स्टेज में हमने ग्रिड लाइन हटाना है।
जी सर।
दूसरा स्टेज क्या करना है, इसको सिलेक्ट करके एक एरिया सिलेक्ट करके फॉर्मूला बार के अंदर में एक डिफाइन नेम देना है। क्यों देना है डिफाइन नेम, अब इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। जैसे मान लीजिए मुझे इस इस पूरे को शो करना है, यहाँ पे यहाँ पे शो करना है। अब इसके लिए फॉर्मूला वॉर्मूला लिखने की जरूरत नहीं है, मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया, सिलेक्ट करके कॉपी कर लिया।
जी
लास्ट क्लास में मैंने बताया था paste as a picture link, तो पेस्ट में गया और यहाँ पे दिख रहा है पिक्चर लिंक, पिक्चर लिंक पे क्लिक कर दिया,
जी सर।
ठीक है, पिक्चर लिंक में क्लिक कर दिया, राइट।
हाँ। जी सर।
अब मुझे इसमें क्या करना है कि मुझे मान लीजिए ए चाहिए तो दोबारा लिखें या फिर एड्रेस चेंज, दोबारा कॉपी पेस्ट नहीं करना चाहते, सेम चाहिए तो इसका एड्रेस चेंज करेंगे, क्योंकि ए फोर्टीन से लेके हमारा है आई ट्वेंटी सेवन। तो अगर मैं यहाँ पे ए फोर्टीन लिख के यहाँ पे आई ट्वेंटी सेवन कर दूँ तो क्या होगा, इस तरह के नेम data आएगा आया सर।
ओके।
तो इतना लंबा चेंज करना थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है ना सर क्या?
हम्म हम्म, जी सर।
तो मैंने क्या किया, इन सब का एक शॉर्टकट नाम बना दिया। कैसे? सिलेक्ट किया एरिया को, फॉर्मूला बार में गए, यहाँ आता है डिफाइन नेम। क्या आता है? Define name.
Define नहीं।
इस डिफाइन नेम पे गया, इसका नाम मैंने बैंक लिख दिया। क्यों? क्योंकि ड्रॉप डाउन में बैंक है ना यहाँ पे, तो जो ड्रॉप डाउन में होगा वही रखना है, ठीक है, या जो रखे हैं उसी हिसाब से ड्रॉप डाउन बनाना है।
जी सर।
तो यहाँ पे हमने आई ट्वेंटी सेवन को सिलेक्ट किया, कॉपी किया, सॉरी कॉपी नहीं करना है इसको, डिफाइन नेम, इसका नाम हम रख देते हैं मंथ। बाय डिफॉल्ट ले लेता है बट आप चेंज कर सकते हैं। अब क्या होगा कि मैं यहाँ जो है मंथ लिखूं और एंटर मारूं, स्पेलिंग मिस्टेक, मंथ लिख के एंटर मारो तो मंथ वाइज आएगा। अगर मैं बैंक लिख के एंटर मारो तो बैंक वाइज आ जाएगा, ठीक है,
Okay sir.
Simple हुआ। लेकिन अभी भी मेरा प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ।
जी सर।
मैं यहाँ चेंज करना चाहता हूँ, ये जो ड्रॉप डाउन है यहाँ चेंज करना चाहता हूँ।
जी। जी।
मतलब अब यहाँ पे एक चीज समझिए कि अगर मान लीजिए कि मैं सम का फॉर्मूला लगाता हूँ, सम के फॉर्मूले में अगर मैंने यहाँ पे बैंक लिख के एंटर किया तो बैंक जो data वन पे है वहां एक रेफरेंस लेके यहाँ आपका रिजल्ट तीन सौ दस दे देगा। लेकिन अगर मैं सोचा कि सम और ले तो एक यही तो बैंक है ना, इसका भी तो टोटल होना चाहिए, बट यहाँ नहीं है।
हम्म हम्म।
क्यों? क्योंकि सम फॉर्मूले ने सी फोर पे लिखा गया बैंक को सेल वैल्यू समझा, न कि सेल रेफरेंस समझा।
Okay sir.
अब मुझे कुछ ऐसा करना है ताकि जो बैंक सी फोर पे लिखा है उसको रेफरेंस बना दे, ताकि तीन सौ दस आ जाए।
इसलिए क्या फॉर्मूला लगाऊंगा? इनडायरेक्ट का। इसका इनडायरेक्ट, ठीक है, सम को इनडायरेक्ट के अंदर में डालना। अब देखिए आ गया, तो क्या हुआ, अगर इसको चेक करना है तो फॉर्मूला बार के अंदर फॉर्मूला एवलेट होता है, चेक कर सकते हैं कि फॉर्मूला कैसे वर्क कर रहा है। तो यहाँ से क्या मिला, बैंक मिला, किसमें मिला, इन्वर्टेड कॉमा में, मतलब कि टेक्स्ट।
हम्म हम्म।
तो इनडायरेक्ट ने क्या किया, इसको रेफरेंस में कन्वर्ट कर कर दिया सर।
ओके।
और यहाँ पे सम को रेफरेंस मिल गया, सम दे। सेम थिंग अगर मैं यहाँ मंथ डायरेक्टली कहूँ कि यहाँ से मंथ ले लूँ तो क्या होगा कि ये आपका पिक्चर नहीं समझेगा कि इसके ऊपर डाला गया जो बैंक है वो बैंक रेफरेंस है, वो बैंक का एज ए सेल एड्रेस दिखेगा और बैंक ही दिखा देगा।
हम्म
तो क्या इसमें हम इनडायरेक्ट के अंदर डालें? तो यहाँ एक प्रॉब्लम है, इनडायरेक्ट के अंदर इस बैंक को डालते हैं फिर एक एरर आएगा। क्या एरर आएगा कि this formula missing, ये रेंज ले सकता है या फिर डिफाइन नेम ले सकता है, मतलब कि आप इसमें डायरेक्ट रेंज दे सकते हैं या फिर डिफाइन नेम दे सकते हैं, यहाँ पे कोई फॉर्मूला नहीं दे सकते। प्रॉब्लम हो गई सर, बिना फॉर्मूला, बिना इनडायरेक्ट फॉर्मूला के तो वर्क करेगा नहीं।
हम्म जी सर।
तो ये बोला है कि मैं डिफाइन नेम ले लूंगा, क्या ले लूंगा, डिफाइन नेम।
हम्म हम्म। डिफाइन नहीं।
तो डिफाइन नेम कहता है कि मैं फॉर्मूला ले लूंगा, तो मैं एक ऐसे ही डमी एस एच सो या कुछ इस तरह का मैं नेम बनाऊंगा और यहाँ किसी सेल का रेफरेंस नहीं दूंगा, यहाँ पे फॉर्मूला दूंगा। क्या दूंगा, इनडायरेक्ट, ठीक है। और इस इनडायरेक्ट के अंदर इस बैंक को सेलेक्ट कर, ओके।
हम्म।
अब इस पे जो मंथ डाला है उसके जगह पे क्या डाल दूंगा, ऐसे जो डमी बनाया था सो। कंसेप्ट समझ आया क्या हुआ, जैसे मैं यहाँ चेंज करूंगा वो हमारा इनडायरेक्ट फंक्शन के थ्रू डिफाइन नेम जो है वो अपने आप को चेंज कर लेगा सो को, समझ में आया। और उसके उसके नाम के रेफरेंस को वो कैरी फॉरवर्ड करके किसको दे देगा, पिक्चर लिंक को, जिससे एक तरह से पिक्चर लुकअप की तरह वर्क करेगा। दिख रहा है सर,
जी सर।
समझ में आया कि नहीं,
सर अभी तो कुछ नहीं आया सच बोले तो।
कंसेप्ट समझ में आया?
सर मेरे को पहले एक चीज ये नहीं समझ में आया कि आप जो data जो सामने वाले शीट में है वही शीट शीट समरी में आ रहा है।
हम्म
करेक्ट सर?
जी
जो data आगे है वही सेम शीट दूसरे शीट में आ रहा है, करेक्ट सर?
हम्म करेक्ट।
बस ये है कि मैं जैसे ही ड्रॉप डाउन से सिलेक्ट कर रहा हूँ मेरे को वो दिख रहा है।
क्या होता है कि इस data शीट में ऐसे मान लीजिए कि दो चार पाँच दस data है, right, but summary sheet में आप एक साथ सब नहीं दिखाना चाहते।
okay. Ji sir.
जैसे एग्जाम्पल के लिए रिजल्ट देख लीजिए ना, आप क्या चाहेंगे कि ए, आप चाहेंगे कि एक बार में एक स्टूडेंट का रिजल्ट दिखे क्या?
हम्म।
जो आपके पास रिजल्ट data होगा उसमें एक को दिखाना चाहेंगे ना।
ओके।
सेम तरह से मान लीजिए कि आपने डिफरेंट डिफरेंट एंगल से आपने यहाँ पे बनाया हुआ है, अब इसको दे दीजिएगा तो सामने वाला बंदा कंफ्यूज हो सकता है, एक साथ कई सारे information देखेगा तो क्या होगा, कंफ्यूज हो सकता है।
बिल्कुल। ओके।
और हो सकता है कि यहाँ पेमेंट है, यहाँ पे कुछ और होगा, कुछ और होगा, ऐसे कई सारी चीजें हो सकती है। तो कहने का अभी फिलहाल तो मेरा
तो मतलब सर यहाँ पर हो सकता है कि पचास data पॉइंट है, आप एक बार में पचास तो नहीं दिखाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि हाँ भाई आपके पास ऑप्शंस हैं कि आप इसमें से क्या देखना चाहते हो।
जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल, तो वही चीज आना है। तो प्रॉब्लम ये है कि मुझे पूरा data with formatting with chart लेके आना है। सिर्फ data लेके आना होता तो तरीके थे, but with formatting and with chart लेके आना, क्योंकि मैं यहाँ भी फॉर्मेटिंग नहीं करना चाहता और वापस यहाँ भी फॉर्मेटिंग नहीं करना चाहता। और प्रॉब्लम क्या है कि हर किसी का अलग अलग फॉर्मेटिंग है,
जी सर।
तो प्रॉब्लम हो जाएगी। इसलिए मैंने यूज किया पिक्चर लिंक। हमने इसको कॉपी करके क्या कर दिया, paste as a picture link. अब मुझे paste as a picture link को यहाँ डायनेमिक करना है कि जो मैं यहाँ सेलेक्ट करूँ उसी हिसाब से वर्क करूँ, तो इसके लिए दिया, ठीक है।
जी सर।
तो इसको करने के लिए आपको इसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी होगी, इसको ट्राई करना होगा, तब समझ में आएगा। इसके कंसेप्ट को समझिए, कंसेप्ट समझ में आ गया, रिक्वायरमेंट समझ में आ गई। अब प्रॉब्लम क्या है कि मैंने क्या बोलिए, मैंने क्या किया कि हमने जितने भी मेरे पास थे ना, सबका मैंने एक एक नाम डिफाइन कर दिया।
सर वो तो
इसको बैंक दे दिया, इसको मंथ दे दिया। कैसे डिफाइन किया? इसको सिलेक्ट करके डिफाइन नेम में, फॉर्मूला बार के अंदर डिफाइन नेम क्यों दिया?
नाम दे दिया उसको।
ताकि एक सिंपल नेम हो, नहीं तो क्या होगा, C data C data sheet A one A three से लेके जी थ्री, ऐसे कॉम्प्लिकेटेड एड्रेस हो जाएगा। तो हमने एक शॉर्ट एड्रेस बना दिया। ये तो समझ में आ गया।
ठीक है, डिफाइन नेम कर दिया सर, ठीक है फिर।
हाँ, बाकी सबको भी ऐसे शॉर्ट नेम किया। फिर समरी शीट में जो शॉर्ट नेम बनाया था ना, उसी का ड्रॉप डाउन बनाया। कैसे बनाया? data वैलिडेशन के अंदर लिस्ट में जाकर, ठीक है। यहाँ पे मैंने मैनुअली टाइप किया, पर आपके पास ज्यादा हो तो किसी एक सेल पे लिख के उसको रेफरेंस को सिलेक्ट कर सकते हो।
जब इस पे जब मैं इस पे क्लिक करूंगा तो इस तरह से ड्रॉप डाउन दिखेगा। अब मुझे इस पिक्चर को इसके साथ लिंक करना है, और लिंक बिना इनडायरेक्ट फॉर्मूला का नहीं, और पिक्चर इनडायरेक्ट फॉर्मूला लेगा नहीं, ठीक है।
जी सर।
तो हमने क्या किया, हमने एक और डिफाइन नेम बनाया डमी, उसके अंदर हमने कोई रेफरेंस नहीं दिया। हमने क्या बोला, इनडायरेक्ट समरी फोर का सी फोर्टीन। इनडायरेक्ट फॉर्मूला क्या किया कि सी फोर्टीन पे जो बैंक लिखा है, जो नेम लिखा है, उससे मैच कर होने वाली जो डिफाइंड नेम है उसको रेफर कर दिया। एक तरह से एक क्या हुआ, एक इंटर एक एक पूल की तरह काम कर रहा है, ठीक है,
जी।
क्लियर है।
जी सर।
जिससे आप यहाँ पे ड्रॉप डाउन करें तो यहाँ से हो सकता है चेंज इस तरह से दिखे, ठीक है सर।
ठीक है सर।
और इसका यूज हम कई जगहों पे करते हैं, और इसमें आगे एडवांस होता है, जैसे कि मान लीजिए कि आपने एक स्कूल का डेटाबेस बना रहे हो, राइट। अब स्कूल डेटाबेस में आप क्या कर रहे हो कि भाई रोल नंबर डालो तो स्कूल का पूरा डिटेल्स मुझे दिख जाना, तो शायद इसके लिए वी लुकअप आप लगा लो। लेकिन आप चाहते हो data के साथ साथ इसका फोटो रखा हुआ फोटो भी शो होना चाहिए,
हम्म हम्म।
तो फोटो कैसे शो होगा, तो फोटो इसी मेथड से शो होगा।
ओके।
लेकिन थोड़ा सा एडवांस है, उसमें मैच फॉर्मूला वगैरह पढ़ना पड़ता है। बट ये कंसेप्ट यही, यहाँ भी यही कंसेप्ट है, डायनेमिक नेम। यहाँ पे क्या है, हम अलग अलग नेम बना रहे हैं ना, वो डायनेमिक नेम होगा कि वो इसको देख के सर्च करके वो नेम नेम का रिजल्ट चेंज कर देगा, बना वो लगेगा ऐसे ही, ठीक है।
हम्म। Okay sir.
तो ये फाइल और रिकॉर्डिंग मैं दोनों आपको भेज रहा हूँ, ओके। आप खुद से ट्राई कीजिए, क्योंकि इसमें आगे पढ़ाऊंगा तो कंफ्यूजन हो जाएगी, पहले इसको ट्राई कीजिए।
ठीक ठीक है सर। आप लास्ट वीक भी लास्ट क्लास में ही बोले थे कि मैं एक वीडियो भेजूंगा, फिर वो भेजा नहीं था शायद आप।
यही वीडियो यही इसी का देखने का था, मैं सोचा वीडियो से अच्छा है कि कोई वीडियो से पता नहीं समझ पाए नहीं समझ पाए, तो मैं खुद पढ़ा दूंगा मैडम। ऐसे भी आपके पास टाइम कम होता है ना वीडियो देखने के लिए, क्या सर?
ठीक है सर।